नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Adda247 में। जी हाँ, मेरा नाम शुभम श्रीवास्तव है और आज से शुरू होने जा रहा है एक बैंकिंग का फाउंडेशन बैच यूट्यूब में फ्री ऑफ कॉस्ट अपने सारे उन विद्यार्थियों के लिए जिनका ट्रस्ट Adda247 में बेमिसाल है। सो गाइस, Adda247 ने भी आप सभी के बारे में यहाँ पर सोचा है और आप सभी के लिए लेकर के आए हैं एक, अ, कहते हैं मिला जुला कंट्रीब्यूशन यहाँ पर, चाहे वो इंग्लिश का हो, चाहे वो आपका मैथ का हो, चाहे वो हमारे यहाँ पर reasoning का हो। I hope कि आप सभी के लिए ये बैच आपके विगत एग्जामिनेशंस के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगा। बस आप लोगों को इस बैच के साथ चलना है, कदम से कदम मिलाकर चलना है, एक भी क्लास मिस नहीं करनी है, क्योंकि ये मान के चलिए कि ये वरदान है उन सारे एस्पायरेंट्स के लिए जो कहीं ना कहीं अपकमिंग जो हमारे एग्जामिनेशंस हैं उन्हें देना जा, देने जा रहे हैं। ओके सो गाइज, आपको क्या करना है, बस आप सभी को रोजाना अपने इन दिए हुए टाइमिंग्स पर जुड़ जाना है मेरे दोस्तों। क्या क्या टाइमिंग्स है आइए मैं आपको बता देता हूं। जितने लोग यहां पर नए जुड़े हुए हैं, जो टाइमिंग है इस बैच की मेरे दोस्तों, बिल्कुल यहां पर बता देता हूं कि 9 बजे मैथमेटिक्स आप सभी को बिल्कुल अलार्म सेट करके सारे काम निपटा के, मैं तो कहता हूं नहा वहा के बिल्कुल आराम से एक कंसंट्रेशन के साथ प्रभु का नाम लेकर के बैठिएगा, है ना, शालीनता के साथ यहां पर पढ़िएगा। जब कंसंट्रेशन आपका रहेगा किसी भी चीज को करने के लिए तो आप उस चीज को करने की जो एफिशिएंसी होगी ना और दुगनी तिगनी हो जाएगी। 10 बजे आपके लिए यहां पर इंग्लिश कल से शुरू होगा मेरे दोस्तों। इंग्लिश आज नहीं हो पाया किसी कारण, बस कोई बात नहीं। सो गाइस, यहां पर आप सभी के लिए reasoning आपका भाई शुभम श्रीवास्तव 11 बजे लेकर के रोजाना जुड़ेगा और हर दिन आप सभी के लिए शॉर्ट अप्रोचेस के साथ और एकदम बेहतरीन और एकदम अपडेटेड कंटेंट के साथ। मेरे दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। और जितने भी साथी मेरे साथ यहाँ पर नए जुड़े हुए हैं वो प्लीज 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 हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, तभी आपको रोजाना हम यहाँ पर देखने को मिलेंगे। और मैं कहूँ कि अगर आपको अपडेट चाहिए, रोजाना नोटिफिकेशन चाहिए, तो आप इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि सारे सारे आपको नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ओके, तो चलिए आगे की तरफ बढ़ते श्री गणेश किया जाए आज के इस सेशन का। सो गाइस, ये फाउंडेशन बैच, सबसे पहले मैं आप इस फाउंडेशन, आपको इस फाउंडेशन बैच के बारे में बता देना चाहूंगा। ये जो फाउंडेशन बैच है हमारा, यहां पर हम लोग टॉपिक वाइज बात करने वाले हैं, टॉपिक वाइज बात करने वाले हैं उन तमाम सारे कंसेप्ट्स की जो हमारे क्लियर नहीं होते हैं। एक ऐसा माहौल आपको इस बैच में मिलने वाला है जिससे कि आपके हर एक कंसेप्ट्स को यहां पर एक नई उड़ान मिलेगी। मेरे दोस्तों, कंसेप्ट की बात अगर करी जाए तो कंसेप्ट के साथ साथ जो क्वेश्चंस हैं, कभी-कभी क्या होता है ना कि हम कुछ कंसेप्ट पढ़ लेते हैं, बेसिक कंसेप्ट, अब जो क्वेश्चन आता है <clears throat> थोड़ा सा टेढ़ा क्वेश्चन आता है, मतलब इन आपको वहां पर देखा जाए तो थोड़ा सा हिडन कंडीशन के साथ क्वेश्चन आता है, तो वो सारी हिडन कंडीशन के साथ आप सभी को क्वेश्चंस को क्लियर किया जाएगा। मैं ये भी लिख देता हूं कि यहां पर आप सभी को क्वेश्चन तो कराए जाएंगे, साथ में जो हिडन कंडीशन बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, हिडन कंडीशन बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, वो आपको जरूर कराए जाएंगे, क्योंकि उन्हीं की वजह से हम लोग अपने विगत एग्जामिनेशन में बहुत सारे मार्क्स खोते चले आ रहे हैं और अब आगे ऐसा ना हो उसके लिए यहां पर यह सेशन प्लान किया गया है। सर हिडन कंडीशन बेस्ड जो क्वेश्चन होते हैं उनको भी जरूर कराइएगा। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि हम लोग यहां पर लाइव टेस्ट भी रखेंगे, मतलब रिवीजन टेस्ट रखेंगे। मैं कह सकता हूं उसका नाम मैंने यहां पर रखा हुआ है, रिवीजन टेस्ट रखा हुआ है, और अब तक जो पढ़ा उसका रिवीजन टेस्ट हम लोग यहां पर डिस्कस करेंगे मेरे दोस्तों। तो चलिए, ये हमारे इस फाउंडेशन बैच का एक थीम है कि आप सभी को आपके बेसिक कंसेप्ट से लेकर के एक अपग्रेडेड क्वेश्चंस तक की बात हम करेंगे, यहां पर हर दिन करेंगे। सो गाइस, यहां पर हम क्या डिस्कस करने वाले हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल अपॉर्चुनिटीज क्या क्या हैं हमारे आगे, अपॉर्चुनिटीज क्या क्या हमको बैंकिंग सेक्टर में मिलती है, हम इसकी बात यहां पर करेंगे। उसके बाद हम स्ट्रेटजी की बात करेंगे कि आखिर reasoning में reasoning में अगर हम बात करें, एक रेफरेंस ले लेते हैं कि हमारा आईबीपीएस पीओ प्रीलिम्स मतलब 35 क्वेश्चन, कैसे हम 32 प्लस मार्क्स वहां पर के लिए तैयारी करेंगे मेरे दोस्तों, ठीक है ना। क्या गलतियां करते हैं हम तैयारी करते हुए। तैयारी तो देखिए हर एक व्यक्ति करता है, तैयारी तैयारी तो यहां पर हर एक व्यक्ति करता है, चाहे वो मोहनलाल हो, चाहे श्यामलाल हो, चाहे यहां पर कोई भी यहां पर विद्यार्थी हो, लेकिन उसकी तैयारी क्या एग्जाम ओरिएंटेड है, क्या एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए उचित है, यह जानना बहुत जरूरी है। हमें एक ऐसी स्ट्रेटजी को फॉलो करना है जो स्ट्रेटजी हमारे प्रीलिम्स को तो क्वालिफाई करे करे, साथ में मेंस को भी यहां पर क्या करे, क्वालिफाई करे। मेरे दोस्तों, मेंस महज एक केवल फोबिया है जो आप लोगों के मन में कहीं ना कहीं बैठ जाता है कि सर मेंस तो बड़ा टफ होता है। जुड़िए ना आप मेरे साथ, रोजाना सिक्स पीएम आप लोग जुड़िए, कितने शानदार सेशन चल रहे हैं। कल भी मैंने सेशन लिया था। जिस तरह से हम प्रीलिम्स के टॉपिक वाइज पढ़ते जाएंगे उसी तरीके से मैं प्रयास करूंगा शाम में 6 पीएम आप सभी के लिए हाई लेवल चीजें लेकर के जुड़ूं जो मेंस के एक रेफरेंस में हो मेरे दोस्तों। जैसे सपोज करिए आज मैंने सिलॉग यहां पर पढ़ा, तो मैंने शाम वाले में पढ़ लिया, हाई लेवल सिलॉग पढ़ लिया, तो वहां से क्या होगा कि हमारा प्री भी क्लियर, मेंस भी क्लियर। ऐसा कोई यूट्यूब चैनल बता दीजिए जहां पर केवल आपका दोनों चीजें यहां पर आपके साथ लेकर के चल रहे हो, ठीक है। शाम को छह बजे भी टाइम बेटा नोट जरूर कर लेना। ओके, आगे बढ़ते हैं, स्टडी प्लान पे हम डिस्कस करने वाले कि आखिर मैं आपको कैसे स्टडी प्लान, कैसे स्टडी कराने वाला हूं, और फिर बाद में हम यहां पर डिस्कस करेंगे सम क्वेश्चंस। तकरीबन यहां पर 14 से 15 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे आज हम, ये चेक करने के लिए कि आखिर विद्यार्थी का लेवल एक्चुअली है क्या, जो मेरे साथ रोजाना यहां पर जुड़ेंगे आखिर उनका लेवल है क्या। तमाम तरह की बातें हैं। आपका कोई भी डाउट हो आप जल्दी से मुझे कमेंट करिए। और सबसे पहले मैं आपसे कनेक्ट होना चाहता हूं, सबसे पहले मैं आपसे कनेक्ट होना चाहता हूं। सबसे पहले मैं बता दूं कि मेरा नाम शुभम श्रीवास्तव है और मैं उत्तर प्रदेश के एक बहुत ही चर्चित एक शहर झांसी से बिलोंग करता हूं। और Adda247 के लिए मैं यहां पर एक तहे एक दिल से अपने विद्यार्थियों के लिए यहां पर उनको एक नई उड़ान दिलाने के लिए लगा हुआ हूं। सो गाइस, मैं चाहूंगा यहां पर जितने लोग भी जुड़े हुए हैं, मेरे पुराने विद्यार्थियों या फिर नए विद्यार्थियों, फटाफट आप जिस शहर से जिस गांव से जुड़े हैं प्लीज अपने शहर का नाम और गांव का नाम यहां पर लिख दीजिए और फटाफट ये भी लिख दीजिए फ्रेशर नॉन फ्रेशर। फ्रेशर का मतलब जिसने तैयारी बिल्कुल अभी शुरू ही की है, मतलब आज या कल से शुरू करी है। नॉन फ्रेशर जो कि टॉपिक वाइज पढ़ चुका है उसको यहां पर अपग्रेडेड क्वेश्चन पढ़ने की जरूरत है, फिर से एक बात यहां पर थोड़ा सा ब्रश अप करने की जरूरत है। सो कम ऑन एवरीबॉडी, एक बार कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए कि आप अपने किस शहर किस गांव से बिलोंग करते हैं और यह भी लिखिएगा फ्रेशर नॉन फ्रेशर। अगर फ्रेशर है तो एफ लिखिए, नॉन फ्रेशर है तो एन एफ लिखिए। सो गाइस, मैं यहां पर देख लूंगा कितने सारे लोग यहां पर ऐसे हैं जो यहां जुड़े हुए हैं, किस किस कैटेगरी के लोग जुड़े हुए हैं मेरे दोस्तों। क्योंकि जब शिक्षक, जब टीचर, जब एक, अ, कहते हैं ना कि जब फर्स्ट क्लास में होता है तो उसको जरूरी होता है यहां पर फर्स्ट क्लास में सबको जानना कि आखिर कहां कहां से कैसे कैसे लोग जुड़े हुए हैं। अगर वहां पर नॉन फ्रेशर है तो और उनके लिए कुछ एक्स्ट्रा की जाए, फ्रेशर है उनके लिए और बेसिक से चीजों को आपके एक प्रो लेवल तक लेकर के जाया जाए। कम ऑन एवरीबॉडी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शानदार। जैसा कि मैं यहां पर देख पा रहा हूं इस कमेंट बॉक्स के जरिए आप सभी लोग बताइए, कोई भी ये मत सोचिए अरे बता तो रहा है बगल वाला, सबको बताना है दोस्तों। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और एक गुजारिश क्या मैं आप सभी लोगों से कर सकता हूं? क्या मैं एक गुजारिश आप सभी लोगों से कर सकता हूं? अगर हां तो प्लीज एक बार वाई लिख दीजिए। क्या मैं आप सभी लोगों से एक गुजारिश कर सकता हूं? ये सेशन आज के बाद केवल मेरा नहीं है, ये सेशन हम सब लोगों का है। शून्य से शिखर तक जितने विद्यार्थी यहां पर जुड़े हैं ये इस पर्टिकुलर सेशन का पार्ट है। ये आप सबकी भी जिम्मेदारी है, मेरी भी जिम्मेदारी है कि इस, आ, वीडियो को, इस पर्टिकुलर क्लास का डेकोरम मेंटेन रखना है। सो गाइस, गुजारिश करूंगा एक बार जितने भी मेरे यहां पर दोस्त जुड़े हैं, चाहे वो अंजलि हो, माही हो, यहां पर दिनेश हो, अमर हो, कार्तिक हो, आ, बहुत सारे लोग ऐसे जुड़े हैं। तो गाइस गुजारिश करूंगा एक बार कि आप सभी लोग, जितने लोग भी यहां पर जुड़े हैं, सेशन की रीच को मैक्सिमम करने के लिए मेरे दोस्तों एक बार अपने शहर के लोगों को जगाने के लिए प्लीज प्लीज प्लीज, तीन बार प्लीज बोला, प्लीज शेयर कर दीजिए सेशन को मेरे दोस्तों अपने फेसबुक में, टेलीग्राम में, जहां जहां जुड़े हैं। उसके बाद हम शुरू करेंगे अपने एक बेहद रोमांचक सेशन को। reasoning में 32 प्लस कैसे लाए जाते हैं, आरआरबी में 35 प्लस कैसे लाए जाते हैं, इसकी चर्चा होगी। बस गुजारिश करूंगा एक बार फटाफट सेशन के को एक बार लाइक बटन पे प्रेस कर दीजिए और आपको यहां पर एक बार शेयर कर दीजिए ताकि आपके शहर के लोग जाग जाए मेरे दोस्तों। इसलिए मैंने पूछा हर शहर के लोग कहां कहां से लोग जुड़े हुए हैं। तो चलिए गाइस आगे की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। I hope कि आप लोग अपना ये काम जिम्मेदारी के साथ कर देंगे, क्योंकि ये बैच शुभम श्रीवास्तव का नहीं, मात्र यहां पर जुड़े हुए हर एक विद्यार्थी का है जो यहां पर प्रयास कर रहा है, मेहनत कर रहा है। चलिए गाइस आगे की तरफ बढ़ते हैं और सबसे पहले मैं बात करूंगा इस बैच से आप कितने सारे एग्जाम्स कवर कर सकते हैं, कितने सारे एग्जाम्स कवर कर सकते हैं, मैं आपको इसकी सबसे पहले बात यहां पर करने वाला हूं, ठीक है ना। अपना काम आप लोग प्लीज ईमानदारी से कर दीजिएगा। जितने लोग, मतलब मैं यहां पर मैं ये चाहता हूं कि मैं अगर अच्छा पढ़ाऊंगा तो लाजमी सी बात है कि यहां पर लोग आप ऑटोमेटिक आपका मन करेगा नहीं यार सेशन को लाइक करें, लाइव करें। आज मेरे कहने पे यहां पर बिल्कुल लाइव बराबर लाइक कर दीजिए, बाकी कल से आप अपने आप करोगे, ये वादा है आपके भाई का आप सभी से मेरे भाई, ठीक है। चलिए, कितने एग्जाम्स बेशक हम यहां पर कवर करेंगे। आईबीपीएस के द्वारा कराए गए जितने भी आपके एग्जामिनेशंस होते हैं, चाहे आपका आईबीपीएस हो, पीओ हो, क्लर्क हो, व्हाटएवर, मैं आपको पूरे बताऊंगा। फिर आपका एसबीआई से रिलेटेड, आरबीआई से रिलेटेड, एलआईसी, नाबार्ड एंड सेबी, इन सारे एग्जामिनेशन में अरे कितने एग्जाम होते हैं सर इनके, ये भी तो बताइए, ये भी तो बताइए कि कितने एग्जाम्स होते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग यहां पर बात कर लेते हैं अपॉर्चुनिटीज क्या क्या है हमारे सामने, अपॉर्चुनिटीज <clears throat> क्या क्या है हमारे सामने, सबसे पहले हम उसकी बात करते हैं। मेरे दोस्तों आईबीपीएस से निकलने वाले एग्जामिनेशन आप देख पा रहे हैं यहां पर IBPS clerk, IBPS PO, IBPS SO, ये तीन एग्जामिनेशन हो गए। यहां देखिए आरआरबी क्लर्क, आरआरबी पीओ और आरआरबी यहां पर एसओ। सो गाइस यहां पर आप देख पा रहे हैं आपके सामने, आपके सामने यहां पर जो अपॉर्चुनिटीज है बिल्कुल दस्तक दे रही हैं। छह एग्जामिनेशन जो कि आईबीपीएस खुद ब खुद यहां पर कराता है मेरे दोस्तों, खुद ब खुद यहां पर कराता है। तो ये आपके छह अपॉर्चुनिटीज यहां पर मैंने मान ली, बड़ी बड़ी, क्लियर है। उसके बाद मैं चलता हूं एसबीआई के पास। तो एसबीआई का यहां पर क्लर्क, एसबीआई का यहां पर पीओ, एसबीआई का यहां पर एसओ, मेरे भाई तीन एग्जामिनेशन। कुछ लोग यहां पर सोच रहे हैं एसओ कौन सा है भैया, थाना अधीक्षक तो नहीं है ना। एसओ का मतलब है स्पेशलिस्ट ऑफिसर, जो कहीं ना कहीं यहां पर टेक्निकल, जो यहां पर टेक्निकल पढ़ाई किए हुए, बीटेक बीए वगैरह किया हुआ, बीसीए वगैरह किया हुआ है। सो गाइस आप यहां पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। मे बी अगर बात की जाए यहां पर तो आपका आईटी ऑफिसर हो सकता है, लॉ ऑफिसर हो सकता है, तमाम तरह के ऑफिसर्स यहां पर हो सकते हैं, विच इज कॉल्ड आपका यहां पर क्या एसओ, क्लियर है, स्पेशलिस्ट ऑफिसर। उसके बाद हम बात करते हैं यहां पर एसबीआई के तीन एग्जामिनेशन हो गई। अपॉर्चुनिटी बहुत जरूरी है, सामने अपॉर्चुनिटी होगी तो मन करेगा कहां वहां पर क्या तैयारी करने का, अपॉर्चुनिटी नहीं तो मन कहां से करेगा मेरे दोस्त, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं मेरे दोस्तों, यहां पर देखिए ये आप देख पा रहे हैं कि आरबीआई के यहां पर तीन एग्जामिनेशन। पहला एग्जामिनेशन जो यहां पर ये अंडर ग्रेजुएट है, ये समझना बड़ा इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन है उन विगत स्टूडेंट्स के लिए जो यहां पर जिनका अभी ग्रेजुएशन पूरा नहीं हुआ है और मेरे भाई वो फॉर्म को भरना चाहते हैं। आरबीआई अटेंडेंट है, क्लियर है, अंडर ग्रेजुएट लोग ही इसको फॉर्म को भर सकते हैं। ये आपका RBI assistant graduate, RBI grade B यहां पर आपका ग्रेजुएट, ठीक है ना। तो आपके आरबीआई से निकलने वाले तीन particular examination, RRB sorry RBI attendant और दूसरा यहां पर आरबीआई असिस्टेंट और तीसरा यहां पर हमारा कौन सा मेरे दोस्तों, तीसरा हमारा यहां पर क्या है, आरबीआई ग्रेड बी। ये तीन एग्जामिनेशन हम यहां पर आरबीआई से मिलते हैं। आरबीआई एक बड़ा नाम है, आरबीआई एक हर व्यक्ति का सपना है, हर स्टूडेंट हर एस्पायरेंट का सपना है कि भैया कि हमको आरबीआई मिल जाए। ओके, आगे बढ़ूं तो मैं एलआईसी की तरफ चलता हूं। तो एलआईसी यहां पर assistant, LIC double AO, LIC ADO, तो आप यहां से भी देख पा रहे हैं। सो गाइस इस तरीके से आपके और भी कुछ एग्जामिनेशन, अगर मैं बात करूं यहां पर इंश्योरेंस सेक्टर का, तो एनआईएसीएल हो गया, यूआईसीएल।
तमाम तरह के कुछ और भी यहाँ पर, आ, आपके ऑर्गेनाइजेशन है जो आपके एक इंश्योरेंस सेक्टर में काम करते हैं, जिनका भी हाल ही में एनआईएससीएल का एग्जाम, आ, फॉर्म निकला भी हुआ है। क्लियर है। उसके बाद अगर हम बात करें सेबी से निकलने वाले यहाँ पर ग्रेड ए ग्रेड बी की बात की जाए, अगर नाबार्ड से निकलने वाले एग्जामिनेशन उसकी बात की जाए, और मैं बात करूं यहाँ पर क्या कुछ कोऑपरेटिव बैंक जो स्टेट लेवल पे यहाँ पर होते हैं, जो स्टेट लेवल पे यहाँ पर होते हैं वो सारे बैंक्स हैं। तो ओवरऑल हमने देखा तकरीबन तकरीबन यहाँ पर हम ट्वेंटी प्लस, ट्वेंटी प्लस हम यहां पर बैंक्स की तैयारी कर सकते हैं। इस reasoning को पढ़ करके क्वालिफाई हम कर सकते हैं इन तमाम सारे बैंक्स को मेरे दोस्तों। तो क्या आप सभी लोग तैयार हैं? क्या आप सभी लोग तैयार हैं? ये सारे बैंक्स को अगर आप यहां पर मद्देनजर रखें तो क्या आप सभी तैयार हैं? भाई ये सारे एग्जामिनेशन है, आप सोचिए पढ़ना एक है और परफॉर्म सब में करना है, सब में करना है। मैं कहता हूं लोग बड़े परेशान रहते हैं, अरे सर उसका सिलेबस अलग, उसका सिलेबस ना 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 ना, प्री में सबका सिलेबस एक जैसा होता है, ये बात याद रखना। क्वेश्चन का लेबल बड़े ही ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन टॉपिक वही रहेगा महाराज, कोई और टॉपिक डिफरेंट नहीं होता है। इज दैट क्लियर मेरे भाई? आईबीपीएस पीओ का फॉर्म बहुत जल्दी दस्तक देने वाला है, मैं आपको बता दूं, और आपका एक क्लर्कल का एग्जामिनेशन जो आपका है वो फॉर्म वो रीओपन होने वाला है, ready for that guys. Okay, चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। तो reasoning बेसिकली हमारे यहां पर तीन तरह के पर्टिकुलर, अ, सेक्शन में बांटी गई है। पहला वर्बल reasoning, दूसरा एनालिटिकल reasoning, तीसरा आपका लॉजिकल reasoning. अगर मैं बात करूं यहां पर, अगर मैं बात करूं आप सभी से यहां पर कि क्या है वर्बल क्या है एनालिटिकल, तो एनालिटिकल के अगर हम दरमियान बात करें तो बिल्कुल मैं यहां पर कह सकता हूं इनइक्वालिटी, सिलॉक, साथ ही साथ यहां पर आपको बता दूं मशीन इनपुट और डेटा सफिशिएंसी, ये कुछ आप सभी के <clears throat> ये कुछ आप सभी के सब सॉरी ये आपके तीन जो टॉपिक हैं ये आपके एक एनालिटिकल reasoning के पार्ट बनते हैं। क्लियर है। उसके बाद अगर हम बात करें वर्बल reasoning में, तो उससे पहले हम लॉजिकल reasoning की बात ही कर लेते हैं। लॉजिकल reasoning अगर बात की जाए तो आपका स्टेटमेंट एंड अजम्पशन हो जाता है, statement and course of action हो जाता है, और यहाँ पर क्या आर्ग्यूमेंट हो जाता है, आर्ग्यूमेंट, और यहाँ पर कॉज एंड इफेक्ट हो जाता है, कॉज एंड इफेक्ट हो जाता है। साथ ही साथ अगर हम बात करें यहाँ पर तो ड्राइंग इन्फ्रेंसेस हो जाता है, ड्राइंग इन्फ्रेंसेस हो जाता है, और कंबाइंड लॉजिकल reasoning हो जाती है। तो ये इसके अलावा जितना भी पार्ट हमारा है, अगर हम बात करें कोडिंग है मेरे भाई, यहां पर अल्फाबेटिकल सीरीज है, ओके, और साथ ही साथ यहां पर आपका ब्लड रिलेशन, डायरेक्शन और पजल एंड सिटिंग, ये सारे जो पर्टिकुलर पार्ट है वर्बल reasoning का पार्ट बनते हैं। वर्बल reasoning में सबसे ज्यादा जो एक मार्क्स ऑक्यूपाई करता है, which is most important, uh, topics in the reasoning, भाई साहब वो है हमारा पजल और सिटिंग। मैं आपको बता दूं कि पजल एंड सिटिंग की बात माने तो हमारे एग्जामिनेशन में ये जो टॉपिक है सबसे ज्यादा एग्जाम, ज्यादा क्वेश्चंस यहां पर लेकर के आता है। अगर मैं 35 क्वेश्चन की बात करूं प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में तो ये मान के चलता हूं कि 20 से 25 क्वेश्चन भी हमारे एग्जाम में देखे गए हैं। तो ये टॉपिक जो आपका पजल एंड सिटिंग है, अगर हम इसमें बेहतर तरीके से परफॉर्म कर ले गए, सीख ले गए, तो हमको लगता है कि reasoning में आधा समस्या तो यही खत्म कर देता है, जो कि स्टूडेंट नहीं करता है, जो कि स्टूडेंट नहीं करता है।
भाई साहब यहां पर जरूरी यह है कि आपके सामने जो टारगेट है उसको पूरा करने के लिए जिस हथियार की सबसे अत्यंत आवश्यकता है, अगर वही आप वहां पर यह मान के चलना है कि हमारा यार बहुत टफ है, हमसे नहीं हो पाएगा, तो शायद आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। ये बात याद रखिएगा। इसके अलावा जो हमारे पर्टिकुलर, अ, जो क्वेश्चन बचे हम उसे मिसलिनियस बोलते हैं। लॉजिकल reasoning हमारे प्रीलिम्स में नहीं आता है, लॉजिकल reasoning हमारे मेंस एग्जामिनेशन का पार्ट बनता है। सो गाइस यहां पर 15 क्वेश्चन जो इसके अलावा बच जाते हैं दोस्तों, 15 से 20 क्वेश्चन जो बच जाते हैं मिसलिनियस पार्ट के, उसमें भी स्पीड हमारी इस तरीके से होनी चाहिए कि बिल्कुल कम समय में हम यहां पर इन 15 से 20 मिसलिनियस को कवर कर लें। क्योंकि पजल और सिटिंग को लगाने पर मैं ये मान के चलता हूं कि हमारा ये 2 से 3 मिनट हमारा एक क्वेश्चन में हम वहां पर दे लेते हैं। आप यही चीज अगर कम कर लो, प्रैक्टिस के जरिए कम होगा और पजल सिटिंग का कोई भी फॉर्मूला नहीं है। हां, कुछ टिप्स हैं शॉर्ट वे में करने का, कम रेप्लिका बनाने का, कम प्रोजेक्शन बनाने का, दिमाग में प्रोजेक्शन को रखने का, एक प्रोजेक्शन यहां रखा, एक यहां रखा, फिर एक अप्लाई कर दिया। मेरे दोस्तों आपको कोशिश करना है पजल सिटिंग में कम से कम वहां पर रेप्लिका को क्रिएट करना, कम से कम रेप्लिका को क्रिएट करना। ये टिप्स आपको मैं दूंगा, यकीनन दूंगा। आगे बढ़ते हैं सर, अब हमारा जो स्टडी प्लान है हम किस तरीके से, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस सबका आप यहां पर स्क्रीनशॉट लेते चलिएगा, इन सब का आप स्क्रीनशॉट लेते चलिएगा। और यहां पर आपको बिल्कुल इसी वे में मैं आपको यहां पर पढ़ाने वाला हूं, सारे लोग इसी वे में मेरे दोस्तों पढ़ने वाले हैं, बात याद रखिएगा। मैं बिल्कुल एक एक टॉपिक से आप सभी को इतना मतलब कि परिपक्व कर देना चाहता हूं कि आप खुद ब खुद कहेंगे कि भाई मजा आ गया। क्या कहेंगे आप कि भाई मजा आ गया। तो इस तरीके से कुछ हमें करना है दोस्तों, ठीक है। चलिए एक बार मैं कहूंगा जितने लोग भी यहां पर जुड़े हुए हैं प्लीज प्लीज प्लीज, या प्लीज बोल रहा हूं मतलब है ना, तो भाई जितने लोग भी यहां पर जुड़े हुए हैं, बस अब हम शुरू करने जा रहे हैं इस पर्टिकुलर ये जो एक इंपॉर्टेंट एजेंडा है कि आखिर हमारे लिए क्या सर ने प्लान किया है, आखिर सर ने हमारे लिए क्या प्लान किया है, Adda247 ने क्या प्लान किया हमारे लिए, वो देखना। और उसको देखने के बाद फिर मेरे दोस्तों यहां पर कहां जाना, उसके बाद हमें, हमें चलना सीधे क्वेश्चंस पे कि आखिर आज हम कुछ देख लें कि आखिर लोग क्वेश्चन को या क्वेश्चन में कितने कंफर्ट हैं, ठीक है ना। चलो सबसे पहले मैंने शुरुआत करी यहां पर इंट्रोडक्शन यहां पर जो कि आज चल, चल रहा है, और कुछ क्वेश्चंस यहां पर हम डिस्कस करने वाले हैं, वो रिलेट करेंगे आपके कोडिंग से हो जाएगा, आपका अल्फाबेटिकल से हो जाएगा, मिसलिनियस पार्ट को मैंने यहां पर लिया है आप सभी के प्रैक्टिस के लिए। ओके, अब देखो भैया, ये दो ऐसे टॉपिक होते हैं सिलॉग और इनइक्वलिटी। अगर समय अच्छा हुआ तो 10 क्वेश्चन भी यहां से आ जाते हैं, 5-5, अदरवाइज मैं मान के चलता हूं कि दोनों को मिला के 5 क्वेश्चन तो कम से कम आते ही आते हैं यार। क्लियर है? इनको जब आपका क्लरिकल लेवल पूछता है तो बड़ा आसान होता है, अगर पीओ लेवल पूछेगा तो वहां पर आपसे थोड़ा सा घुमा सकता है। सिलॉग और अगर बात करें यहां पर इनइक्वलिटी की, दो ऐसे टॉपिक है जो आप सभी के फेवरेट भी होते हैं, और सिलॉग और इनइक्वलिटी ऐसे टॉपिक होते हैं जो आपको फंसा भी सकते हैं। Is that clear? जिसमें सिलॉग को यहां पर महारत हासिल है। Is that clear? समझना। सिलॉग में हम यहां पर लेकर चलने वाले हैं बेसिक कंसेप्ट्स। बहुत सारे लोग हम जब फील करते हैं पांच क्वेश्चन का सेट जब उनको दिया जाता है तो बहुत लोगों का प्रॉब्लम है कि सर हमारा पांच में से पांच सही होता ही नहीं है, कभी सर एक गलत हो जाता है, कभी सर दो गलत हो जाते हैं, कभी सर तीन गलत हो जाते हैं। आखिर क्यों? मैं एक बात जानता हूं कि अगर सिलोगिज्म में आपका फंडामेंटल बेसिक अगर क्लियर है, मैं बस एक बात और बोलूंगा कि अगर आपको वेन डायग्राम की समझ है, अगर आपको वेन डायग्राम की समझ है तो भाई दुनिया की कोई भी ताकत तुम्हारा सिलोगिज्म का क्वेश्चन गलत नहीं कर सकता है। मैं आपको यह बात कोरे कागज में लिख के दे देता हूं, साइन भी करा लेना मेरे भाई। आपको अगर वेन डायग्राम का बेस पता चल गया तो भाई साहब आप अच्छे अच्छे क्वेश्चंस को भी उड़ा सकते हो। मैंने कैसे रखा है देखिएगा, बेसिक कंसेप्ट रखा है, बहुत फोकस किया है यहां पर मैंने वेन डायग्राम वाली चीज आप सभी तक पहुंचाने के लिए, क्योंकि वे मैंने सीखा है कि वेन डायग्राम क्लियर है तो सब कुछ क्लियर है मेरे दोस्तों, क्लियर है। वेन डायग्राम ही क्लियर नहीं सब कुछ बर्बाद है। अगर हम बात करें यहां पर देखिएगा, बस दो मिनट लूंगा फिर सीधे चलूंगा क्वेश्चंस में। रेडी है ना आप सभी लोग क्वेश्चन के लिए मेरे दोस्तों? हाँ रेडी है ना? क्योंकि ये पार्ट बहुत जरूरी है, क्योंकि आपको क्वेश्चन तो सब कराता है, लेकिन मेरे दोस्तों याद रखना, अच्छा कितने ऐसे लोग हैं जिनका सिलोगिज्म में क्वेश्चन गलत होता है? पांच अगर क्वेश्चन है तो एक आध गलत हो ही जाता है। How many candidates are there? क्या मैं जान सकता हूं कितने लोग ऐसे हैं? अरे भाई मैं बता रहा हूं, बहुत नॉर्मल सी बात है, बहुत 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 नॉर्मल सी बात है। कम ऑन एवरीबॉडी, फटाफट बताएंगे। बहुत बढ़िया, जल्दी से बताओ how many candidates are there जिनका पांच में से गलत हो जाता है। बहुत दिल की बात छीन रहा हूं लल्ला, मैं बहुत दिल की बात छीन रहा हूं आप सभी लोगों से, ठीक है ना? बस जल्दी से बताओ मेरे को। ये देखो माइन माइन आना शुरू हुआ, आना शुरू हुआ, आना शुरू हुआ, टेंशन नहीं लेने का। कुछ लोग कह रहे हैं सर लॉजिकल reasoning में पढ़ाएंगे क्या? तो मैं यार क्या बोलूं यार, लॉजिकल reasoning तो मैंने अपने सेगमेंट में रखा नहीं है, लेकिन अगर तू कहता है ना मेरे भाई, यहां पर कितने ऐसे लोग हैं जिनको लॉजिकल reasoning का बेस पढ़ना है? कम ऑन एवरीबॉडी, एक बार वो भी बता दे। यार देखो मजा आने वाला है, ये बात मान के चलो, ये बैच तुम्हारा है, तुम्हारे लिए बनाया गया है, इससे बहुत कुछ आप सीख जाने वाले हैं। बस गुजारिश यही करूंगा भाई कि यहां पर आपको एक काम साथ देना है, बस एक फीस मांग रहा हूं कि आप मुझे जो है ना डेढ़ लाख रुपए डिपॉजिट करा दीजिए। मैंने ऐसा बिल्कुल नहीं कहा आप मुझे एक लाख रुपए डिपॉजिट करा दीजिए, मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा। मैं कहा धुरंधर बना दूंगा भाई तुमको, मैं दस हजार रुपए दे दो ना, कुछ नहीं कहा मैंने। मैंने कहा भाई बस तुम फ्री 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 जितना खर्च करना चाहो मुझे खर्च करो, जितना ख-, मैं जितना चाहूं उतना खर्च करूंगा आप सभी लोगों के लिए। बस आप सभी का डेडिकेशन मैटर करता है, एक ईमानदार होना बहुत जरूरी है किसी भी चीज के लिए। तो मैं चाहता हूं आप मेरे लिए ईमानदार रहें, एक ट्रस्ट जैसा जो वर्ड है वो आप खुद क्रिएट करिए। अब बहुत ज्यादा आप सभी को प्रोत्साहन मिलेगा जब आप खुद देखेंगे कि यार हमसे चीजें हो पा रही हैं। बस मैं एक ही चीज कहूंगा, सेशन में जुड़ने से पहले एक लाइक, ताकि देख करके मोटिवेशन और उम्दा हो जाए, और जुड़ने के बाद वहां पर एक बार सभी लोग यहां पर अपने फेसबुक पे शेयर, बस दो काम मेरे यहां पर अगर कर देंगे तो भाई अपनी दोस्ती हो जाने वाली है। तो ठीक है, अगर एलआर पढ़ना है तो मैं आपको लिटरली बता रहा हूं, मैंने अपना एलआर यहां पर लॉजिकल reasoning को ऐड नहीं किया था, शामिल नहीं किया था, लेकिन अगर आप कह रहे हैं दोस्तों तो मैं आपके सामने अभी शामिल करूंगा। ये देखिए मैंने अभी से चीजें आपकी वहां पर फॉलो करना मानना शुरू कर दिया। क्यों? मैं चाहता हूं कि आप बोले कि हां मुझे ये चाहिए शुभम भैया, आप मैं चाहता हूं बोले कि शुभम मुझे ये चाहिए, शुभम वहां देगा, क्योंकि सर शुभम जुड़ा हुआ है केवल आपके लिए कि आप वहां पर जब रिजल्ट निकाले तो आपका कहां से बोले शून्य से शिखर तक से, कहां से शून्य से शिखर तक से। जितनी चिंता हमें अपने यहां पर स्टूडेंट्स की उतनी चिंता कहीं ना कहीं यहां पर किसी को नहीं है, ये बात ध्यान रखिएगा। उनको तो लगता है बस चीजें चल रही है, चलने दीजिए। ओके, तो चलिए गाइस, यहां पर मैंने देख लिया जितने लोग भी जुड़े हुए थे, लॉजिकल reasoning कराइए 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 कराइए, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो चलिए सर आगे की तरफ बढ़ते, जल्दी से डिस्कस कर देते। मैंने सिलॉगिज्म की एक दो तीन चार क्लास लिए। सर करोगे क्या? सर सबसे पहले हम क्लियर करेंगे बेसिक कंसेप्ट्स, जहां पर वेन डायग्राम को फोकस वे में देखा जाएगा। कंसेप्ट विद क्वेश्चंस, कंसेप्ट और साथ में क्वेश्चंस, दूसरा दिन। तीसरा दिन में मेरे लल्ला आप सभी लोगों का कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका है, छोटे छोटे क्वेश्चन क्लियर हो चुके हैं। अब मैं करूंगा यहां पर क्वेश्चन की बौछार, क्योंकि सिलॉक्स के बेसिक्स को आज माना है तो क्वेश्चन की बौछार करना है मेरे दोस्तों। और क्वेश्चन की बौछार जब मैं करना शुरू करूंगा, इजी टू मॉडरेट लेवल तक क्वेश्चन लेकर के जाऊंगा, आप अपने आप बना पाओगे, आप खुद कहोगे वाह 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 वाह, क्योंकि सिलॉक्स में मेरे पास एक ऐसा वेपन है, मैं आपको लिटरली बता रहा हूं, कल आपको ये दिख भी जाएगा। सिलॉक में मेरे पास एक ऐसा वेपन है, अगर कोई भी व्यक्ति किसी भी क्वेश्चन को चैलेंज करना चाहता है तो कर देना मेरे दोस्त, मैं बैठा हूं, क्योंकि मैं आपको कल एक ऐसा हथियार देने वाला हूं जिसके बाद दुनिया का कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा सिलॉगिज्म का जो आपको डरा सके, क्योंकि लोग बेसिक से रूबरू नहीं होते हैं, लोग सीधे क्वेश्चन से रूबरू होते हैं कि सर ऑल होता है तो सम सही होता है। ना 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 ना, यहां पर तुम ये जानोगे कि आखिर क्यों होता है, आखिर क्यों होता है ये तुम जानोगे। और तुम ये जान गए ना बेटा, याद रखना, कोई भी जादूगर नजरों का फेर जो है ना वो केवल दिखाने में यूज करता है, कभी सिखाने में नहीं करता है। और यहां पर सिखाया जाएगा, यहां पर सिखाया जाएगा। होता है पे विश्वास नहीं करते हैं, क्यों होता है पे यहां पर विश्वास दिलाया जाएगा। फिर आता है बेस्ट लेवल क्वेश्चंस। सिलॉक्स में क्या होता है, कुछ हिडन क्वेश्चंस मिलते हैं, हिडन लेवल क्वेश्चन मिलते हैं, वो आपको कराए जाएंगे। सिलॉक में मैं यहां पर आपको और क्या कराऊंगा, जैसे कि आपको यहां पर क्या मिलता है, मैं लिख देता हूं क्या कि लॉजिकल फॉलो हमेशा आपको मिलता है। कभी भी क्वेश्चन जब आपका एग्जामिनर पूछता है तो कहता है बताओ कौन सा लॉजिकल फॉलो है। मैं यहां पर आपको इससे हट के कराऊंगा, डेफिनेटली फॉलो कराऊंगा। बेस्ट आ, क्या बोलते हैं आपके क्वेश्चंस की बात कर रहा हूं आपको मैं यहां पर क्या logical does not, logical does not follow कराऊंगा। क्या कराऊंगा, लॉजिकल डज नॉट फॉलो कराऊंगा। क्या कराऊंगा, डेफिनेटली डज नॉट फॉलो कराऊंगा। ये सारे आपको मैं कराऊंगा बेस्ट क्वेश्चंस के दिन, जहां पर आप ये फील करोगे कि यार मजा ही आ गया, मतलब कि यहां पर मजा ही आ गया। तो एक बार जल्दी से सभी लोग इस कमेंट सेक्शन में लिख देंगे यलगार हो। एक बार फटाफट कमेंट सेक्शन में लिख देंगे यलगार हो मेरे दोस्तों। शुरू किया जाए आज के पर्टिकुलर सेशन को। आगे बढ़ते हैं, inequalities, basic concepts, inequality concept with questions, और यहां पर easy to moderate level questions cover हो जाएगा सब कुछ। क्लियर है? कोडिंग में मैंने यहां पर दो दिन लिए हुए हैं। क्लियर है? कोडिंग में मैंने यहां पर दो दिन लिए हुए हैं। आराम से जितने भी कोडिंग के फॉर्मेट होते हैं हमारे, हम वो आपको करा देंगे। अल्फा न्यूमेरिक में दो दिन पर्याप्त मेरे दोस्तों, बिल्कुल आपको स्पीड, यहां पर मैं आपको बेसिक नहीं बताऊंगा, बेसिक तो हर एक बच्चे बच्चे का क्लियर है, इसमें कुछ है ही नहीं इसमें यार। यहां पर मैं basic to basic to short approaches बताऊंगा कि किसी क्वेश्चन को शॉर्ट अप्रोच में करने का क्या गुण होता है। उसके बाद ब्लड रिलेशन, ब्लड रिलेशन दो जगह काम आता है। ब्लड रिलेशन एक तो आपको डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है, क्या पूछता है? डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है। दूसरा आप सभी लोगों से ब्लड रिलेशन यहां पर डेटा सफिशिएंसी में क्वेश्चन पूछता है, डेटा सफिशिएंसी में क्वेश्चन पूछता है। क्लियर है बात करनी यहाँ पे? डेटा सफिशिएंसी में भी आपका ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन बनता है, वहां से पूछता है, ठीक है। अब चलिए ये आता है महत्वपूर्ण पार्ट, रिवीजन टेस्ट। अभी तक जो पढ़ा, अभी तक जो पढ़ा, अब यहां पर आप सभी को वहां पर उसकी अग्नि परीक्षा देनी है। वादा देता हूं मेरे दोस्तों, मैं जितने क्वेश्चन कराऊंगा एक आध की बात नहीं करता, सारे लोग क्वेश्चन सही करेंगे जो रोजाना जुड़ते हैं। डायरेक्शन डिस्टेंस की बात करी मैंने यहां पर, ठीक है ना। डायरेक्शन डिस्टेंस के क्वेश्चन दो जगह आते हैं, एक तो डायरेक्ट क्वेश्चन आपका आ जाता है, दूसरा आपका डेटा सफिशिएंसी में भी क्वेश्चन डेटा, डेटा आपका डायरेक्शन डिस्टेंस का पूछ लिया जाता है। क्लियर बेटा? अब अगर हम बात करें आगे यहाँ पे तो सीखेगा ऑर्डर एंड रैंकिंग यहां पर मैंने लिया है, बहुत अच्छा समझना। दो टॉपिक मैंने यहां पर दो क्लास मैंने ऑर्डर रैंकिंग के लिए है। क्लियर है कि राम का दाएं से आपका पंद्रहवां है, श्याम आपका लेफ्ट से यहां पर इतना है, मिड में कितने, ये ऑर्डर रैंकिंग है। क्लियर है? इससे आपके एग्जामिनेशन में एक क्वेश्चन पूछा जाएगा हार्डली, बस इससे ऊपर नहीं मेरे भाई। अब ऑर्डर एंड सीक्वेंस की बात की जाए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑर्डर एंड सीक्वेंस जिसे हम लोग कंपेरिजन पजल भी बोलते हैं, इससे दो तरीके से क्वेश्चन आता है, एक डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, दूसरा इसका क्वेश्चन डेटा सफिशिएंसी में भी बनता है। हम दोनों जगह दोनों जगह इसका यूज कर पाएंगे, ऐसा यहां पर ऑर्डर सीक्वेंस पढ़ेंगे, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं मेरे दोस्तों, पजल की बात की जाए तो यहां पर मोस्ट इंपॉर्टेंट, सबसे ज्यादा यहां पर कवर करने वाला कहीं ना कहीं यहां पर एक पार्ट होता है, दैट इज पजल मेरे दोस्तों, दैट इज पजल मेरे दोस्तों। अब पजल में अगर हम बात करें यहाँ पे तो आपको यहां पर मैं हर तरह की पजल्स की बात करने वाला हूं, चाहे वो हमारी कंपैरिजन पजल हो, ठीक है ना, चाहे वो क्लासिफिकेशन पजल हो, चाहे फ्लोर पजल हो, या फ्लोर फ्लैट पजल हो, या डे बेस्ड पजल हो, या फिर ईयर बेस्ड पजल हो, या फिर यहां पर मंथ बेस्ड पजल हो। यार बहुत सारी पजल, छह मैंने यहां पर दिन रखे हैं पजल के लिए, जो आप सभी के लिए बड़े ही खतरनाक रहने वाले, मजेदार रहने वाले हैं दोस्तों। जरूरत पड़ी तो मैं यहां पर इसको और भी बढ़ा दूंगा as per requirement, as per requirement. Easy level से मैं शुरू करूंगा और आपको एक अच्छे लेवल तक जाऊंगा, मतलब मॉडरेट लेवल तक क्वेश्चन को लेकर जाऊंगा, वेरिएबल वाले क्वेश्चन तक लेकर के मैं जाऊंगा मेरे दोस्तों। छह क्लासेस यहां पर मैंने असाइन करी हैं, लेकिन जरूरत पड़ेगी तो मैं यहां पर एक्स्ट्रा क्लास लूंगा आप सभी लोगों के लिए। सोचो यूट्यूब के लिए भी एक्स्ट्रा क्लास लूंगा, चाहे वो संडे हो या फिर कोई और दिन हो मेरे भाई। याद क्लियर है? सिटिंग अरेंजमेंट पे चलते हैं। यहां पर आपका यहां पर चार और यहां पर छह क्लासेस यहां पर भी लिए, इसमें भी अगर रिक्वायर्ड होगी तो डेफिनेटली, क्यों? क्योंकि ये दो सेक्शन जो है पजल और सिटिंग, इसमें यहां पर हमें मैक्सिमम प्रैक्टिस करने की जरूरत है, मैक्सिमम प्रैक्टिस करने की जरूरत है। सुन लो पजल और सिटिंग का फंडा क्या रहेगा। पजल और सिटिंग का फंडा यह रहेगा कि आपको मैं आपके पीडीएफ जब मैं प्रोवाइड कराऊंगा, जो कमेंट बॉक्स में आपको मिलेगा पीडीएफ मेरे दोस्तों, वहां पर आपको extra question, extra puzzle, extra puzzle के साथ क्वेश्चन आपको मैं प्रोवाइड कराऊंगा, ताकि उनका सॉल्यूशन भी दूंगा उसमें, ये सॉल्यूशन है, ताकि करने के बाद ये तो देखो कि हाँ भैया यहां पर सॉल्यूशन दिया हुआ है। पजल अगर आपकी बात की जाए, हर एक दिन आपको मैं कोशिश करने वाला हूं कि कम से कम तीन पजल एक्स्ट्रा, ज्यादा से ज्यादा पांच पजल आपको होमवर्क में दूंगा, ताकि वहां से पजल का भी जुगाड़ बनता जाएगा। और ऐसा मैं हर टॉपिक में करने वाला हूं, केवल पजल मात्र में नहीं। बोलो मजा आया कि नहीं आया? बोलो मजा आया कि नहीं आया? बेटा जरूरी है कि जब हम किसी भी चीज को शुरू करने जा रहे हो तो उस चीज का बेस तो समझ लें, एजेंडा तो समझ लें। What is agenda? ये शून्य से शिखर बैच का एजेंडा क्या है सर? पहले ये तो समझ लें कि क्या क्या चीजें मिलने वाली हैं। तो पीडीएफ कहां मिलेगी पहले जान लो। पीडीएफ मिलेगी आपको, कमेंट बॉक्स दिख रहा है, कमेंट बॉक्स, कमेंट बॉक्स में आपको टू आवर्स के अंदर पिन कर दी जाएगी। कभी-कभी आपको सेक्शन, सेशन के साथ-साथ पिन कर दी जाएगी। ओके, तो इसके लिए भी आप लोग तैयार रहिए, be ready for that guys. Okay, अब देखिए यहां पर जब हम आगे बढ़े तो अब हमें मिल रहा है रिवीजन टेस्ट, अभी तक जो पढ़ा फिर से रिवीजन होगा, ठीक है, टेस्ट होगा। डेटा सफिशिएंसी को मैंने क्यों लास्ट में रखा है? डेटा सफिशिएंसी को लास्ट में इसलिए रखा है क्योंकि डेटा सफिशिएंसी जो मिलकर बनती है वो मिलकर बनती है तमाम पिछले जो हमने टॉपिक पढ़ लिए उनसे मिलकर। Coding, decoding, blood relation, direction, alphanumeric और आपका सिलॉग और आपका यहां पर क्या पजल एंड सेटिंग, उसके बाद यहां पर मैंने रखा है ताकि यहां पर आप उन सब चीजों को अच्छी तरीके से पढ़ लें, तभी तो यहां पर एग्जीक्यूट कर पाएंगे। मशीन इनपुट मैंने यहां पर तीन टॉपिक रखे हैं, जरूरत पड़ेगी तो और बढ़ाएंगे, लेकिन हर लेवल का पढ़ेंगे, हर लेवल का हम लोग यहां पर पढ़ेंगे। अब उसके बाद यहां पर मैंने मॉक्स रखे हुए हैं। मॉक्स कैसे रखे हुए हैं उस पर विचार करते हैं। इजी इजी दो मॉक्स मैंने लिए प्रीलिम्स के, बिल्कुल इजी, ठीक है ना। फिर यहां पर इजी टू मॉडरेट दो मॉक्स, क्लियर है। फिर मैंने यहां पर लिए मॉडरेट। अब तुमने यहां पर कहा कि सर हमको लॉजिकल reasoning भी तो पढ़ना है, लॉजिकल reasoning भी तो पढ़ना है, तो मैंने कहा भाई मैंने तो लॉजिकल reasoning नहीं रखा था, मैंने प्रीलिम्स तक के सिलेबस को रखा था, लेकिन अब आपने अगर अभी कहा है मैं तत्काल यहां पर लॉजिकल reasoning की चीजों को जोड़ देता हूं। यहां पर अजम्पशन एक या दो दिन जो भी लगेगा मैं दूंगा आपको वहां पे, ठीक है ना। साथ ही साथ यहां पर हमारा कोर्स ऑफ एक्शन जो भी लगेगा दो से तीन दिन वो दूंगा मैं। आर्ग्यूमेंट, आर्ग्यूमेंट भी मैंने यहां पर ऐड कर दिया। साथ ही साथ यहां पर क्या आपका कॉज एंड इफेक्ट भी मैंने यहां पर ऐड कर दिया, कंक्लूजन भी मैंने ऐड कर दिया, आपको यहां पर ड्राइंग इन्फ्रेंसेस भी ऐड कर दिया, और यहां पर कंबाइंड लॉजिकल reasoning. भाई ये आपके कहने पे केवल मैंने किया है, I hope कि आपको पसंद आया होगा, I hope कि आपको पसंद आया होगा। अब सर हम लोग यहां पर बढ़ने वाले हैं आज कुछ क्वेश्चंस की तरफ। नए लोग जितने भी जुड़े हुए हैं, मैं चाहता हूं आप कुछ भी करिए, कैसे भी करिए, गलत करिए, एक बार पहचान होगी और अच्छा करेंगे आप सभी लोगों के लिए। ओके सो भाई अब बताओ, ये हमारा था स्टडी प्लान। अब हमको केवल इतना बता दीजिए, अब हमको केवल इतना बता दीजिए कि कैसा लगा आपको स्टडी प्लान मेरे दोस्तों। उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे। अभी तक हम बोले आप लोग शांत रहे, अब आपकी बारी है, आप हमको बताइए कैसा लगा आपको study plan. Come on everybody, जल्दी से एक बार कमेंट के जरिए हमको बता दीजिए।
और अगर अच्छा लगा तो भैया ये ऐसे थोड़ा ना पता चलता है, एक बार जल्दी से थम्स अप भी करके बता दीजिए कि यस सर मजा आ गए हो। एक बार जल्दी से लिख दीजिए सर कि मजा आ गया, एक बार फटाफट लिख दीजिए। कुछ आईटी सेल से लोग यहां पर जुड़े हुए हैं, उनका सम्मान किया जाए, मतलब जितने लोग भी यहां पर जुड़े हुए हैं आईटी सेल से। ओके सो गाइस जल्दी से मुझे बता दीजिए, जल्दी से मुझे बता दीजिए कितने लोगों को मजा आ गया। अगर मजा आ गया तो यहां पर जो हमारा लाइक वाला बटन है ना, इतना करो हैंग हो जाए मेरे भाई, मतलब कि जितने लोग यहां पर जुड़े इतना करो हैंग हो जाए, क्योंकि अब शुरू होने जा रहा है यहां पर क्वेश्चंस का सिलसिला। एक बार आप मुझे बस इतना बता दो कि मेरी जो पहल है मेरे विद्यार्थियों के लिए, मेरे भाई बहनों के लिए, ये कैसी लगी। अगर बढ़िया लगी ना मेरे दोस्तों तो सबके सब मिलकर के एक बार लाइक बटन पर प्रेस करेंगे, तभी मैं समझूंगा हां मजा आया। और एक बार मिलकर के शेयर कर देना, 1200 प्लस चलेंगे और यहां पर हम क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं। टाइमर भी दूंगा आज मैं, तुम करो गलतियां मैं पहचानूंगा, और उस गलती पे फिर क्या करेंगे, वहां पर मल्हम पट्टी करी जाएगी, उसको एक बार फिर से जिंदा किया जाएगा। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं आज के सेशन को, और आज के सेशन का यहां पर क्वेश्चन आवर सेशन जो है शुरू होने जा रहा है। तीन बातें जो हम लोगों ने यहां पर करी थी, कौन कौन सी हमारी, लाइक यहां पर जो हमने बोला था कि डिस्कशन में एजेंडा में अपॉर्चुनिटीज क्या क्या है वो भी डिस्कस हो गया। स्ट्रेटेजी क्या है हमारी, हमने आपको बता दिया कि हम हर दिन बेसिक कंसेप्ट से जाएंगे और हर कंसेप्ट पे दो दो तीन तीन क्वेश्चन कराएंगे। फिर आप क्या करेंगे, अगले सेशन में क्वेश्चन का केवल सेशन होगा और उन क्वेश्चन से जो भी चीजें निकल कर आएंगी सामने रखेंगे। फिर आपको पीडीएफ दिया जाएगा, पीडीएफ में एक्स्ट्रा क्वेश्चंस दिए जाएंगे और एक्स्ट्रा क्वेश्चन का आप वहां पर सॉल्यूशन करिएगा। स्टडी प्लान मैंने दिखा दिया, मैं कितने दिनों में यहां पर क्या-क्या चीजें करने वाला हूं। स्टडी प्लान में जो दिन है वो बढ़ सकते हैं, घटेंगे नहीं मेरे दोस्तों। और कुछ क्वेश्चंस की बारी है, अब चलिए यहां पर इस पे हम लोग यहां पर चलते हैं। Some question for you all guys, okay let's start, let's start. शुरू करने जा रहा हूं मैं, ठीक है। तो चलिए गाइस, यहां पर ओवरऑल मैंने देखा कितने दिन हो गए, यहां पर देख लेता हूं कि 44 तो यहां तक हो गए थे। अब इसमें ये मान के चलो लॉजिकल reasoning में कम से कम मैं बता रहा हूं, कम से कम मैं यहां पर बता रहा हूं कि 10 से 12 दिन हमारे लग जाएंगे। तो ये मान के चलो करीबन करीबन 56 दिन, मैं तो 60 दिन मान के चलता हूं, 60 दिन मान के चलता हूं, क्लियर है। 60 डेज प्लान बेस्ट है। आगे की तरफ बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर मैंने यहां पर रखा हुआ है, इसे कहते हैं हम लोग यहां पर क्या, कोडिंग का क्वेश्चन। इसको दो तीन नाम दिए जाते हैं, एक सराफत वाला नाम दिया जाता है सब्सटीट्यूशनल कोडिंग, दूसरा नाम दिया जाता है चाइनीज कोडिंग। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं और यहां पर देखते हैं कि आप लोग कितने इस क्वेश्चन को करने के लिए यहां पर तैयार हैं मेरे दोस्तों। कम ऑन एवरीबॉडी, केवल टेस्टिंग हो रही है आज, केवल टेस्टिंग, केवल टेस्टिंग।
चलिए गाइस यहाँ पर बढ़ते आगे और यहाँ पर बढ़ने के साथ क्या कह रहा है क्वेश्चन हमारा पहला सुनो। ये सब्स्टिट्यूशनल कोडिंग होता है। सब्स्टिट्यूशनल कोडिंग में हम यहाँ पर, अ, दो तरह के क्वेश्चंस को देखते हैं। पहला क्वेश्चन जैसे हाउस दिया हुआ है। अब हाउस हमने देखा इन चारों हमारे दिए गए लाइक आपके जो, अ, इक्वेशंस हैं में कहाँ कहाँ दिया हुआ है, यहाँ हाउस दिया हुआ है और यहाँ पर हाउस दिया हुआ है। <clears throat> बोलो दिया हुआ है। एक क्वेश्चन तो यह बनता है जहाँ पर आपके किन्हीं दो इक्वेशंस में वो वर्ड कॉमन है। अब जब वर्ड कॉमन है तो हम कहते हैं कोड भी कॉमन होगा। Is that clear? दूसरा प्रश्न होता है कि वो वर्ड जो यहाँ पर पूछा गया वो केवल और केवल किसी एक ही जगह पर स्थित है और कहीं है ही नहीं मेरे भाई। ये दो एजेंडा हो गया। अगर हम बात करें इस पहले वाले को हम कैसे सॉल्व करते हैं, आइए जानने के लिए बने रहिए। हाउस को उठाया और हाउस में कहां गया, यहां पर गया। हाउस यहां भी दिया हुआ है, हाउस हमारा यहां भी दिया है। अब दोनों में जब कंपैरिजन किया मेरे दोस्तों तो यहां पर मैंने देखा क्या कि कुछ और भी कॉमन है क्या, बोले हाँ सर लोकेटेड भी कॉमन है। मैं कहा कोई दिक्कत नहीं है। क्या लोकेटेड कहीं और दिया है, बोले ना। मैं कहा कहीं यहां पर हाउस कहीं और दिया है ना। तो मैं कहा दो यहां पर कोड भी फिर कॉमन मिल रहे होंगे। कौन से दो कोड कॉमन मिल रहे हैं? पहला मेरे दोस्तों यहां पर मिल रहा है कॉमन कोड हमारा ओ एल कॉमन मिल रहा है, मिल रहा है कि नहीं मिल रहा? दूसरा मिल रहा है जीपी। तो भाई साहब यहां पर हम निश्चित नहीं कर पाए कि ओएल होगा कि जीपी होगा। हम क्या करेंगे, ओएल या फिर यहां पर जीपी। तो आंसर हमारा क्या हुआ, चौथा वाला, या तो ओएल या तो फिर यहां पर क्या जीपी। Is that clear? चौथा क्लियर है। अगला प्रश्न आप सभी की स्क्रीन पर उड़ाएंगे। कम ऑन एवरीबॉडी, केवल टेस्टिंग हो रही है आप सभी लोगों की, गलत सही जो करना हो वो करो। कल से हमारा पहला टॉपिक है सिलॉक्स, पहला टॉपिक है कल से सिलॉगिज्म, ठीक है, मजा आने वाला है। पहले आप इसको करिए आज। कमेंट बॉक्स की रफ्तार जब रुक जाए तो समझ लीजिए कॉन्फिडेंस लो है भाई साहब। और क्या कॉन्फिडेंस हमको यहाँ पर लो रखना है या फिर हाई रखना है, एक बार मुझे बता दीजिए। हम्म, चलिए। <clears throat> So guys the question is saying here what the code NK is stands for. कह रहा है एनके जो कोड है वो यहाँ पर क्या उसका वर्ड है, तो एनके मैंने देखा एनके यहाँ पर दिख रहा है, और एनके जब यहाँ पर दिख रहा है तो हमारा केवल यहाँ दिखना चाहिए। तो क्या क्या एनके कहीं और भी दिया है क्या? नहीं सर। अब आगे दूसरे टाइप का क्वेश्चन, जब कोई भी चीज जब केवल एक ही जगह हो कहीं और नहीं हो तो उसका वर्ड भी केवल एक ही जगह होता है, कहीं और नहीं होता है। सो गाइस यहां पर देखिएगा मेक कहीं और है क्या, कहीं हमको मेक दिख रहा है? नहीं सर। जब मेक कहीं और नहीं तो हमने मान लिया कि मेक हो सकता है। क्यों? जब कोड कहीं और नहीं तो भाई वर्ड भी कहीं और नहीं। लोकेटेड मैंने देखा यहां है, मैं कहा ये नहीं हो सकता क्योंकि ये कहीं और भी है, क्योंकि एनके कहीं और है ही नहीं। फिर देखा हाउस यहां पर है, मैं कहा ना ना तुम भी नहीं हो सकते। देखा व्यू, व्यू देखा कहां पर ये है, मैं कहा तुम भी नहीं हो सकते। तो आंसर ओवरऑल क्या बना, मेक। ये दूसरा टाइप का होता है। दो सिचुएशन होती है, पहला होता है सिलेक्शन, दूसरा होता है एलिमिनेशन। तो इसमें जो हम कर रहे हैं ये हमारा क्या होता है, एलिमिनेशन होता है कि भैया जब एनके कहीं और नहीं, एनके का कोड भी कहीं और नहीं होगा। आगे की तरफ बढ़े, अगला प्रश्न आप सभी की स्क्रीन पर उड़ा दीजिएगा। बोथ हाउस कहा है? कम ऑन एवरीबॉडी, दो वर्ड यहां पर दिए गए हैं, क्या आप कर पाते हैं जानने के लिए बने रहे। बहुत बढ़िया। हाँ बेटा, ये क्लास यूट्यूब पे ही होंगी, ये क्लास यूट्यूब पर ही होंगी, कोई पेड नहीं है। 11 ए एम ये क्लास रोजाना आप लोगों के लिए <clears throat> reasoning की होने वाली है, ठीक है। बड़े आगे चलिए। तो गाइज यहां पर कह रहा है कि बोथ हाउस का कोड क्या होगा। तो आप अगर गौर से देखें तो यहां पर आप क्या करेंगे कि सबसे पहले जैसे हाउस यहां दिया हुआ है और हाउस यहां दिया हुआ है, दिया हुआ है। अब आपको यहां पर अच्छी तरीके से यह भी पता है कि सर हाउस का जो कोड है हमारा वो इन दोनों में ही होगा, हम्म? लेकिन मैंने यहां पर क्या देखा कि लोकेटेड भी तो यहां पर शामिल है सर, हम्म? तो जब लोकेटेड भी यहां पर शामिल है तो लोकेटेड और हाउस का जो कोड होगा वो क्या हो जाएगा हमारा, निकाल लेते हैं एक बार। क्या दो कॉमन हो रहा है, एक तो ओ एल हो रहा है और दूसरा यहां पर कौन कॉमन हो रहा है, जीपी कॉमन हो रहा है। क्लियर है, जीपी कॉमन हो रहा है। तो देखा जाए ना इसमें ओएल है ना जीपी है, ओएल है ना जीपी है, ओएल है ना जीपी है, बचे हमारे सामने बेटा जी ये। अब बचता हमारा हाउस का, हम यहाँ बोथ का हम यहाँ पर क्या करें, तो बोथ हमारा कहीं पर गिवन है, तो हमने देखा सर बोथ यहाँ है नहीं, मैं कहा यहाँ पर बोथ दिया है। जब बोथ कहीं और नहीं है सिवाय इसके, तो कोड भी केवल यहां पर होगा और कहीं नहीं होगा। तो जो कोड कहीं और मिले बोल देना टाटा और बाय बाय। एमटी देखा कहीं और है क्या भाई साहब, ना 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 ना, कहीं एमटी है ही नहीं। मैं कहा हो सकता है भाई साहब, नजरें गड़ाए रखिए। ओएक्स मैं कहा यहां भी है, मैं कहा नहीं हो सकता। एसक्यू मैंने कहा यहां भी है, मैं कहा नहीं हो सकता। ओटी यहां भी नहीं, इसका मतलब यहां पर क्या हो गया, एमटी। इसका मतलब जीपी यहां पर था, जीपी यहां पर था और यहां पर साथ में एमटी है और यहां पर क्या एसक्यू, टाटा बाय बाय, पहला वाला बिल्कुल सही। तो ये आपने सेलेक्ट किया, क्या किया, सेलेक्ट किया, और सेलेक्ट करने के बाद यहां पर आंसर दिया। डन। अगला और last question of this segment, come on everybody, बताएंगे आंसर क्या होगा। मैं स्कोर पूछूंगा, ध्यान रखना, कम ऑन। बहुत बढ़िया। आज एक इंट्रोडक्शन क्लास थी जहां पर कुछ क्वेश्चंस मैंने रखे। कल से आपका सिलोगिज्म बेसिक लेवल से स्टार्ट होगा।
चलिए क्लर्कल, क्लर्क एग्जाम बोला है, देखो क्लर्क यहाँ है, एग्जाम यहाँ है। मैं कहा वाह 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 वाह, मैं कहा क्लर्क एग्जाम अगर यहाँ है तो कहीं और भी तो होना चाहिए, तभी तो कंपेयर करेंगे। तो जब कंपेयर किया तो क्लर्क यहाँ है, एग्जाम यहाँ है। सो गाइस जब मैंने देखा कि भैया पहले और चौथे में क्लर्क एग्जाम दो वर्ड ऐसे हैं जो कॉमन है, तो मैं कहा भाई साहब कोड भी ऐसे जरूर होंगे जो दो कॉमन होंगे। हाँ, कौन से कोड कॉमन, सीधे आंसर मिल गया भाई, ये तो बिल्कुल लल्लू लाल क्वेश्चन था, बी डी और यहाँ पर क्या है <clears throat> हमारा दूसरा, अ, सी डी, क्लियर है। तो बी डी सी डी मतलब यहाँ पर आंसर बन जाएगा। अब क्रम क्या होगा इससे फर्क नहीं पड़ता, सीडी पहले आए बीडी बाद में, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। सो आंसर हमारा कौन सा, थर्ड वाला बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा इनइक्वालिटीज का। बढ़ने से पहले मैं क्या यहां पर पूछ सकता हूं अपने विद्यार्थियों से, बढ़ने से पहले क्या मैं अपने विद्यार्थियों से यहां पर पूछ सकता हूं कि हे विद्यार्थी कितना सही किया, कितना सही किया। तो कमान एवरीबॉडी मुझे बता दीजिए यहां पर कि कितने लोग हैं यहां पर चार में से चार सही रहा, चार में से तीन सही रहा, चार में से दो सही रहा। एक बार बताइएगा तो मजा आ जाएगा। हाँ एक बार बताइएगा तो मजा आ जाएगा। डन, क्लियर है, क्लियर है। हाँ मजा नहीं आ रहा है, मुझे नहीं मजा आ रहा है, पूछो क्यों। मुझे उम्मीद थी कम से कम आज यहाँ पर पंद्रह सौ प्लस तो यहाँ पर जाना ही जाना है। हैं आप सभी के लिए मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट इतना कुछ अगर कर रही हैं फैकल्टीज, है ना, एक तो आ, आपसे भी उम्मीद कहीं ना कहीं यहाँ पर जरूर होती है कि यार आप लोग भी सपोर्ट करेंगे। आपका सपोर्ट केवल क्या है, बस केवल एक शेयर है। हाँ इसी में घबरा जाते हैं लोग। हाँ तो यार इतना तो बनता है, बस एक शेयर और एक यहाँ पर लाइक, बस इसी में। हाँ तो मुझे लगता है ठीक है, आप अपना कर्म करिए, हम अपना कर्म कर रहे हैं। ओके, अगला प्रश्न आप सभी की स्क्रीन पर इनइक्वालिटीज का है। देखते हैं बाबा यहां पर इनइक्वालिटीज में लोग क्या करते हैं। कम ऑन एवरीबॉडी, चलिए देखते हैं। अच्छा टाइमर लगाना भूल गया, चलिए लगा दिया। चलिए सो गाइज यहाँ पर I hope मैंने बहुत ज्यादा टाइम आप सभी लोगों को दे दिया, ठीक है। अब आपको बताना है आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ठीक है। सो गाइज यहाँ पर कह रहा है के से बी की तरफ, तो मैं कहा के, देखो समझना, ये होता है कंक्लूजन। कंक्लूजन में दो हमारे कंक्लूजन है, पहला ये, दूसरा ये। कभी भी कोई भी कंक्लूजन सही तब होता है जब वह स्टेटमेंट में सही दिख रहा हो, जब स्टेटमेंट ने उसके बारे में आपको बताया हो। जैसे कि के से बी हमको देखना है और हमें ग्रेटर प्रूफ करना है, तो हम गए के के पास, और के के पास जब गए और बी हमारा यहाँ है, तो देखो रास्ते में कौन हुआ, ग्रेटर इक्वल हुआ, इक्वल हुआ और ग्रेटर हुआ। जब मैं आपको इनइक्वलिटीज के बेसिक पढ़ाऊंगा तो वहां यह बताऊंगा कि ग्रेटर इक्वल, इक्वल और ग्रेटर हो तो सही क्या होता है, ग्रेटर होता है। लेसर इक्वल, लेसर इक्वल हो तो सही क्या होता है, लेसर होता है। तो अकॉर्डिंग टू दिस यहाँ पर हमारा कि के ग्रेटर बी क्या हो गया, सही हो गया, क्योंकि के से बी की तरफ क्या है, greater equal, equal and greater, तो सही क्या होगा, ग्रेटर। डन। बी से एम की तरफ चलते हैं। अब बी से जब एम की तरफ गए तो यहाँ पर क्या है, हमारा लेसर है, लेसर इक्वल है। याद रहे जब लेसर और लेसर इक्वल आए तो डोमिनेट कौन करता है, लेसर। लेकिन यहाँ पर क्या है, लेसर और इक्वल, मतलब शक है इसको। जिनके बीच में आपको जब सही पता हो तो उसके बीच शक नहीं किया करते मेरे दोस्त। सही कौन सा है, केवल पहला वाला। सही कौन सा है, केवल पहला वाला। डन, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो आंसर यहाँ पर पहला वाला बिल्कुल सही है। Next question on your screen, comma वाला क्वेश्चन, सिंगल कॉमा। चलिए गाइस बताइएगा आंसर क्या होगा। बहुत बढ़िया, जबरदस्त तरीके से आप लोग यहाँ पर परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है ना। हाँ, किसी भी अगर पेड कोर्स को या कोई भी बैंक महापैक अगर जाना चाहते हैं तो उसके लिए कोड आप यूज़ करिएगा Y two six one, maximum discount आपको मिलेगा। ये कूपन कोड है। जो लोग यहाँ पर कुछ भी परचेज करना चाहते हैं, test series, live class, bank Mahapack, bank Mahapack में सारी फैसिलिटीज़ मिलती हैं, सारे पेड बैचेस मिल जाते हैं, foundation, target, whatever, test series, आपकी ई बुक्स, सब कुछ मिल जाता है। तो आप जा सकते हैं बैंक महापैक की तरफ। गाइज यहाँ पर देखते हैं, आगे बढ़ते हैं, एस से पी की तरफ जाना है। तो मैंने कहा एस हमारा यहाँ है, <clears throat> पी हमारा यहाँ है। तो एस से पी की तरफ जब हम यहाँ पर गए तो क्या है, इक्वल है और साथ में ग्रेटर इक्वल है। याद रहे कि इक्वल के साथ जब कोई भी साइन आता है हमेशा वही विजयी होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर एस के पी, एस से पी के बीच में इक्वल है और ग्रेटर इक्वल है, सही क्या होगा वहां पर हमारा, ग्रेटर इक्वल। लेकिन यहां पर केवल क्या है, ग्रेटर, क्या हो गया, गलत। क्लियर है। अब चलते हैं ओ से पी की तरफ। ओ हमारा यहाँ है, पी हमारा यहाँ है, तो ओ से पी जाने के लिए आपको ओ से एल आना पड़ेगा। याद रहे जब रिवर्स आते हैं तो साइन भी उल्टा दिखने लगता है, या भी आपको लेसर इक्वल दिख रहा है ना एल से ओ की तरफ, जब ओ से एल की तरफ आओगे तो क्या पढ़ेंगे, ग्रेटर और इक्वल। तो ओ से जब एल की तरफ आए तो ग्रेटर और इक्वल, और एल से जब हम आए यहाँ पर एम की तरफ तो यहाँ पर इक्वल है, और चाहिए भी क्या था, ओ से एम की तरफ ग्रेटर इक्वल, तो यहाँ पर हमारा दूसरा वाला बिल्कुल क्या हो गया, सही हो गया। डन। अगला प्रश्न आप सभी के स्क्रीन पर उड़ाएंगे, क्या होगा answer, single comma, come on. चलिए बहुत बढ़िया, लाइक पे टच करते चलिएगा जितने लोग यहाँ पर हैं, फटाफट वन के प्लस। इसलिए मैं कुछ क्वेश्चन ले आया क्योंकि यार बिना पढ़ाए तो मन ही नहीं लगता ना यार।
सब मिल रहा है, कहाँ जाएंगे गुरुजी। <laughs> चलिए सो गाइज यहाँ पर बात करते हैं इस क्वेश्चन की बहुत प्यार से, गंभीरता से। एस से यू की तरफ क्या चाहिए, लेसर चाहिए ना, तो आप एस से यू तक पहुंचने के लिए क्या करेंगे, देखो एस यहाँ है हमारा, यू यहाँ है हमारा, तो एस से प-, आगे बढ़ेंगे कि नहीं बढ़ेंगे, जी हाँ बढ़ेंगे, वहीं रुक जाएंगे, हाँ कि वह पी तुम यू तुम यहीं आ जाओ, नहीं ना। तो एस से जैसे आगे बढ़े क्या मिला, ग्रेटर। तो मैं एस से आगे क्या चाहिए था, लेसर। क्या हो गया, सीधे सीधे बोल दो यहाँ पर टाटा बाय बाय, यही निकल लेगा, क्लियर है। फिर देखो यहाँ पर एच से सी की तरफ चलते हैं, तो एच हमारा कहाँ पर है, ये दिख रहा है, सी हमारा कहाँ पर है, ये दिख रहा है। एच से सी क्या चाहिए, लेसर चाहिए, तो एच से सी की तरफ लेसर चाहिए, मिल रहा है। और सी से एच की तरफ क्या चाहिए, ग्रेटर, तो सी से एच की तरफ क्या मिल रहा है, ग्रेटर। इसका मतलब हमारा यहाँ पर क्या है, तीसरा वाला, अ, दूसरा वाला बिल्कुल सही है, मतलब सेकंड वाला बिल्कुल सही। लास्ट क्वेश्चन इनइक्वालिटीज का, जहां पर आपको एक दो तीन कॉमास दिए गए हैं। आई होप कि आप कर लेंगे। All the very best. अच्छा, आपको बिना पढ़े मन नहीं लगता <clears throat> और लगना भी नहीं चाहिए यार। चलिए डन। चलिए गाइस आगे की तरफ हम लोग बढ़ते हैं और आगे की तरफ बढ़ने के साथ यहाँ पर क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से हम लोग यहाँ पर जान लेते हैं।
बा।
ठीक है, ये क्या हुआ, चलो हैंग कर रहा है, हाँ चलिए। अब यहाँ पर कह रहा है P से H की तरफ, ठीक है, तो P हमारा कहाँ पर, बहुत गौर से समझना, P से H की तरफ हमें क्या चाहिए, ग्रेटर चाहिए। तो P हमारा कहाँ पर दिख रहा है, ये दिख रहा है, और H हमको कहाँ दिख रहा है, यहाँ पर दिख रहा है। दोस्तों कैसे पहुंचा जाए, मैं कहा रुको पहुंचाते हैं, ठीक है। आपके यहां पर दिया है वाई एच एक्स, क्या यहां पर कोई कॉमन है, नहीं है। तो हम क्या कर सकते हैं कि इससे कहीं पर जा सकते हैं और वहां से कहीं और जा सकते हैं। जैसे ऐसे कि आप इस P से अगर यहां पर किस में चले जाएं, इस पे चले जाएं, जैसे P से आप B पे चले गए, सपोज एक आइडिया दे रहा हूं आपको मैं, B से फिर यहाँ पर एक जाने का ट्रैक बता रहा हूँ, सही गलत बातें बताऊंगा। फिर B से आप X चले जाएंगे और X से आप यहाँ पर H चले जाएंगे, ये भी पॉसिबल है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं साइन की तरफ। हमें चाहिए P ग्रेटर H। जैसे ही तुम P से B की तरफ बढ़े, भाई रूट अगर पक-, आपको मंजिल में पहुंचना, रूट सही चुनना होगा, तो P से B की तरफ जाना होगा और आपको P से H क्या चाहिए, ग्रेटर। और जैसे P से आगे बढ़े क्या मिल गया, P, अ, P lesser is equals to B, tata bye bye, निकल लो। और याद रखिएगा कि X से M की अगर बात की जाए तो X हमारा यहाँ है, X से जैसे ही आगे बढ़ेंगे आपको ग्रेटर मिल जाएगा। इक्वल वाला क्या हो गया, टाटा बाय बाय, मतलब यहाँ पर सही क्या हो गया आपका, चौथा वाला ना पहला सही ना ही हमारा दूसरा सही। सो गाइस आज का सेशन हम आज का सेशन हम यहाँ पर ये मान करके यहाँ पर विराम कर रहे हैं कि भाई साहब आप सभी लोग कल से सेशन में धूम मचाने के लिए मतलब बिल्कुल क्या है, तैयार हैं। बोलो हाँ या ना, जल्दी से बताओ, बोलो हाँ या ना, तैयार है कि नहीं है? मतलब यूँ ही हम ले रहे हैं चीजों को, ठीक है ना। तो चलिए एक क्वेश्चन यहाँ पर और एक मिनट निपटा लेते हैं, ठीक है ना। एक क्वेश्चन यहाँ पर हम लोग ये वाला निपटा लेते हैं, इसको भी निपटा लेते हैं, ठीक है ना। जल्दी करना, प्रयास ताबड़तोड़ होना चाहिए। कम ऑन एवरीबॉडी, चलिए ये अल्फा न्यूमेरिक सीरीज है, अल्फाबेटिकल सीरीज है। आई होप कि आप इसमें बिल्कुल सही करेंगे, बेहतर करेंगे। अब हमने मान लिया, ठान लिया है, तो बस पूरा करके रहेंगे, है ना। हर एक विद्यार्थी जो कहीं ना कहीं यहाँ पर आर्थिक रूप से परेशान है, मानसिक रूप से परेशान है, वो बिल्कुल इन सेशन को ज्वाइन करें। नाइन ए एम आपका मैथमेटिक्स बिल्कुल आपको बेसिक से कराया जाएगा। अब मन में ये फोबिया मत पालना कि नहीं यार क्या बोलते हैं कि आ, होगा कि नहीं होगा। अरे डेफिनेटली होगा, हमने जब सोच लिया है ना तो अब उसको हम पूरा करेंगे, एनी हाउ कैसे करेंगे, ठीक है। ये तीन समय नोट कर लो अपनी डायरी में, जहां कर सकते हो बेटा, ठीक है। कल कितने बजे होगा मैंने आपको बता दिया, ग्यारह बजे क्लास होगा, सेम ग्यारह बजे, ठीक है ना, सेम ग्यारह बजे होगा। बस आप अपना प्यार, अपना मतलब कहते हैं दुलार, बस एक बार यहाँ पर लाइक बटन पर प्रेस करके एक बार दिखा दीजिए। जितने लोगों ने अभी तक नहीं किया उनकी बात मैं कर रहा हूँ, ठीक है। Anyways, how many digit are there in the above sequence <clears throat> which are immediately preceded. देखो याद रखना, प्रीसीडेड का मतलब होता है पहले। क्या कहा है, हाउ मेनी डिजिट, डिजिट का मतलब होता है नंबर से, मतलब वही डिजिट, समझ रहे हो। ऐसे कितने डिजिट है which are immediately preceded. Pre, pre exam क्या होता है, पहले होता है कि बाद में होता है? पहले होता है ना, तो प्रीसीडेड बाय वॉवेल, तो मतलब पहले, तो वॉवेल कहाँ आएगा, पहले आएगा। क्लियर है। यहां पर देखिए and immediately followed by consonant, और कह रहा है कॉन्सोनेंट के तुरंत बाद, तो यहां पर क्या हो जाएगा आपका कॉन्सोनेंट कहां पर आ जाएगा, तुरंत बाद में। इमीडिएटली फॉलोड का मतलब होता है बाद में, तो उसने कहा ऐसी कितनी डिजिट है which are immediately preceded by vowel, मतलब कि क्या हो जाएगा, वॉवेल पहले, फॉलोड बाय कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट कहां बाद में हो जाएगा। बस यहां पर चेक कर लो एक बार, ठीक है। जब चेक किया तो यहां पर हम ऊपर की तरफ चलते हैं, नंबर के पहले वॉवेल देख लो कहीं मिल रहा है, नंबर के पहले वॉवेल नहीं, नंबर के पहले वॉवेल बिल्कुल नहीं, नंबर के पहले वॉवेल बिल्कुल नहीं, नंबर के पहले वॉवेल ना, <clears throat> नंबर के पहले वॉवेल जी हाँ, बाद में कौन सो जी हाँ। फिर देखो यहाँ पर नंबर के पहले यहाँ पर क्या मिल रहा है, आ, नंबर यहाँ देखा हमको, लेकिन पहले वॉवेल नहीं, पहले वॉवेल नहीं, पहले वॉवेल नहीं, पहले वॉवेल नहीं। सो गाइस यहाँ पर केवल वन ऐसा है जहां पर हमको ऐसा मिल रहा है, दैट्स वाई सही कौन सा होगा हमारा यहाँ पर सेकंड विकल्प बिल्कुल सही। ओके, तो चलिए गाइस आज के लिए सेशन को इतना ही रखते हैं। बाकी आप सभी लोग जितने भी हैं, मैं आपको एक बार टाइम बता देता हूं, जो लोग नए जुड़ रहे हैं हमारे साथ अभी, जो अभी भी ज्वाइन किए हुए हैं, कि टाइमिंग्स हमारे ये हैं इस बैच के। नौ बजे आप सभी को यहाँ पर मिलेगा, नाइन ए एम आपको मिलेगा मैथ्स, ठीक है ना, सुबह टेन ए एम आपको मिलेगा यहाँ पर क्या, इंग्लिश, इलेवन आपको मिलेगा क्या मेरे दोस्तों यहाँ पर reasoning, ये बात आप याद रखना, ठीक है ना। ये रोजाना चलने वाला है आपका मंडे टू सैटरडे, संडे में कुछ एक्स्ट्रा क्लासेस भी आपको मिलेगी, टेंशन लेने का नहीं मेरे भाई, ठीक है ना, टेंशन लेने का नहीं। इंग्लिश की क्लास आपको यहाँ पर आपको होप्स हो कि कल शायद मिलेगी, संतोष सर अभी अपने घर गए हुए हैं, ठीक है ना। बाकी यहाँ पर जितने भी लोग जुड़े हुए हैं हमारे साथ अगर जुड़ना चाहते हैं किसी भी हमारे पेड बैचेस के लिए, तो मैं तो कहूँगा यहाँ पर आप सभी के लिए बैंक महापैक एक बहुत अच्छा अवसर है उन तमाम नए विद्यार्थियों के लिए जो यहाँ पर प्रिपरेशन करना शुरू किए हैं, क्योंकि इसमें आपको प्रैक्टिस के लिए अनलिमिटेड ई बुक्स मिलती हैं, आपको अनलिमिटेड लाइव क्लासेस मिलती हैं जो पेड होती है प्री प्लस मेंस की, अनलिमिटेड मॉक्स होते हैं बच्चों जो यहाँ पर आप सभी को मिलते हैं, जिसमें आपको टॉपिक वाइज भी तैयारी करने को मिलता है, टॉपिक वाइज टेस्ट मिलता है, सेक्शन वाइज मिलता है और यहाँ पर कंप्लीट मॉक भी मिलता है। रिकॉर्डेड क्लास भी आपको मिलते हैं, क्लियर है, स्पोकन क्लास भी मिलते हैं, रिवीजन बैचेस, डिस्क्रिप्टिव इंटरव्यूज, तमाम तरह की चीजें आपको एक एक सब्सक्रिप्शन में मिल जाता है। ये सिक्स मंथ का सब्सक्रिप्शन है, सिक्स मंथ तक जितने भी नए बैचेस आएंगे पेड, जितने भी आपके फाउंडेशन बैच है वो सारे, जितने टारगेट बैच है वो सारे, प्री प्लस मेंस, जितने भी आपकी ई बुक्स हैं, मतलब कि आपको कंटेंट मिलता है वहां पर, क्वेश्चंस मिलते हैं वहां पर लेबल के, ओके, ये आपका ट्वेल्व मंथ का है। और हाँ, टेंशन नहीं लेने का, आप सोचो एनआरएस सीटी आ जाएगा, अरे एनआरएस सीटी आ जाएगा तो उसमें एनआरएस सीटी जैसा चीज इसमें ऐड हो जाएगा, जो हम लोग एनआरएस सीटी के लिए करेंगे वो चीज यहाँ पर इसमें ऐड हो जाएगी। क्लियर है बात करनी यहाँ पे। ये आपका अड्डा का वहाँ पे कुछ लोग बैंक, एसएससी, रेलवे तीनों की प्रिपरेशन करते हैं, उसके लिए यहाँ पर सब्सक्रिप्शन बहुत ईजी है। इस प्राइस में सब्सक्रिप्शन को अवेल करने के लिए कोड आपको यूज करना है वाई टू सिक्स वन। कैसे जाना है आपको वो मैं बता देता हूँ। आप सबसे पहले Adda247 की ऐप विजिट करिए, वहां पर बहुत सारा फ्री कॉन्टेंट है, बहुत सारी फ्री क्विजेज हैं। बैंकर्स अड्डा डॉट कॉम क्विज के नाम से डालना, क्विज मिल जाएंगी आपको ताबड़तोड़। ऐप में जब जाओगे तो वहां स्टोर में चले जाना, स्टोर में जाने के बाद आपको वहां पर किसमें लाइव क्लास में चले जाना। लाइव क्लास में जब आप जाओगे तो वहां पर आपको मिलेगा बैंक महापैक या फिर यहाँ पर अड्डा का महापैक, व्हाटएवर, क्लियर है। आप उसमें जब क्लिक करेंगे तो वो नीचे व्यू ऑफर, क्योंकि प्राइस ज्यादा दिखा रहा होगा, व्यू ऑफर में जब आप जाएंगे तो आप कोड डालना वाई टू सिक्स वन मेरे दोस्तों, इसको डाल करके आप वहां पर कम दामों में यहाँ पर एक सब्सक्रिप्शन अवेल कर सकते हैं। तो कैसा लगा आज का सेशन कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, किस तरह के क्वेश्चंस की डिमांड है, क्या आपकी डिमांड है, वह जरूर बताइएगा। ईमानदारी से जुड़े हैं, शिद्दत से जुड़े हैं, आप सभी को अपना माना है तो आप सभी को भी अपना मानना होगा। Bye bye, take care, God bless you all. जुड़े रहिए शून्य से शिखर तक हमारे इस एक प्रोडक्टिव बैच में, एक डेडिकेशन के साथ, एक उम्मीद के साथ और एक जज्बे के साथ। मिस मत करिए क्लास, क्लास को जरूर देखिएगा, लोगों में शेयर जरूर करिएगा कि सर यहाँ पर, बच्चों यहाँ पर एक क्लास शुरू हुई है और इस क्लास में आप सभी के लिए पूरा एफर्ट किया जा रहा है। Bye bye, take care, God bless you all. अपना ख्याल रखिएगा, अपनों का ख्याल जरूर रखिएगा। अगली क्लास आशीष सर की है, वहां जरूर जुड़े आप सभी लोग। बेहतर तरीके से आपको कंटेंट प्रोवाइड करा रहे हैं आशीष सर। स्टैटिक जीके आज पढ़ा रहे हैं करंट अफेयर्स में। Bye bye, take care.